जो चार नंबर को इतना गलत बताया जाता है, क्या रियल में चार नंबर इतना गलत होता है Numerology के हिसाब से?
जी। सर मैं दो नाम लूँगा, आप समझ जाइए, सरदार वल्लभ भाई पटेल, दूसरा नाम है अमित शाह। दो ही नाम मैं लूँगा, अब रिजल्ट आपके सामने है।
घड़ी के बारे में आजकल बहुत डराया जाता है।
कि आप जो है मेटालिक रिस्ट वॉच पहनिए, सिर्फ एक गाइडलाइन है उसमें कि ब्लैक कलर आप अवॉइड कीजिए।
नमस्कार दोस्तों, आज हमारे बीच हमारी चैनल पर गेस्ट है श्री vyomessh pathak जी। इनको Numerology का भी नॉलेज है, Vastu का भी नॉलेज है, रुद्राक्ष का भी नॉलेज है, काफ़ी ज्ञानी है। रुद्राक्ष पर तो इन्होंने एक किताब भी लिखी है, उनकी लिंक भी मैं डाल दूंगा जिसको रुद्राक्ष में इंटरेस्ट है। आज हम Numerology और रुद्राक्ष के बारे में कुछ पहलुओं के जानकारी लेंगे जो मन में सवाल चल रहे हैं। स्वागत है आपका Vyomessh ji.
Thank you sir, thank you for having me here, my pleasure.
साहब, कोई भी व्यक्ति जब Numerology में कंसल्ट करने आता है तो उसके मन में एक भय रहता है। वो भय है कि मेरा नाम चेंज कर देंगे ये।
जी।
तो आज की तारीख में नाम चेंज करने में गवर्नमेंट के लोगों से पाला पड़ता है, बार बार चक्कर लगाओ गवर्नमेंट के ऑफिस में, तो कितना हार्ड है,
जी। जी। तो सर इसका मैं दो पार्ट में आंसर दूंगा कि सबसे पहले तो नेम स्पेलिंग हर एक केस में ज़रूरी नहीं होता, ठीक है। सबसे पहली बात, नेम स्पेलिंग हम तभी रिकमेंड करते हैं जब इट इज़ अटमोस्ट इम्पॉर्टेंट, या तो आपका नेम जो है वो कोई गलत नंबर पे है, या आपके डेट ऑफ बर्थ के एंटी नंबर पे या अपोजिट नंबर पे है, तो उसी केस में जो है हम नेम स्पेलिंग को रिकमेंड करते हैं जिससे आपकी लाइफ अपलिफ्ट हो जाए। दूसरी बात, जहाँ तक कि नेम स्पेलिंग चेंज करने की बात है लीगली, आपने देखा होगा मेरे नेम स्पेलिंग में भी डबल एस लगा हुआ है, पर अगर आप मेरा आधार कार्ड देखोगे उसमें सिंगल एस ही है।
क्या बात कर रहे हो?
आप मेरा पैन कार्ड देखोगे उसमें सिंगल एस ही है। तो मैंने आज तक लीगली मेरा नाम चेंज नहीं किया है, लीगल नेम जो है वही है। हम जो नेम स्पेलिंग चेंज करते हैं वो सिर्फ और सिर्फ social media, digital media, YouTube, Facebook, Instagram, WhatsApp और मेरे विजिटिंग कार्ड्स, मेरा नेम प्लेट, क्योंकि जो है द आइडिया और the concept is energy flow. हमारा एनर्जी फ्लो कहाँ से होता है? हम जो ईमेल भेजते हैं सोशल मीडिया में उससे होगा।
हम्म,
दूसरा जो है हम आ, सोशल मीडिया पे इंटरेक्ट करते हैं उससे होगा। अभी आजकल तो बैंक भी हम बहुत कम चेक पे, चेक पेमेंट भी बहुत कम करते हैं, everything is digital. Google Pay होता है, क्रेड पे होता है, सब ऑनलाइन डिजिटल है। सो गूगल में भी अगर आप आपका नेम स्पेलिंग चेंज कर दोगे तो ऑटोमेटिकली आपका जीपे में भी नेचुरली नेम, नेम स्पेलिंग अपडेटेड वाला आ जाएगा। आप मेरा जीपे में भी नाम चेंज चेक करोगे तो नया वाला नाम है, अपडेटेड वाला नाम है, राइट। सो बेसिकली आपको गवर्नमेंट के चक्कर खाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। दस मिनट में बैठे बैठे आपका नेम स्पेलिंग पाँच मिनट में आप वहीं पे चेंज कर सकते हो अपने मोबाइल पे, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, कोई डॉक्यूमेंटेशन लीगल कोई चेंज करने का ज़रूरत नहीं है।
सबसे बड़ा भय यही था साहब।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
और क्या Numerology में कोई व्यक्ति करोड़पति बनेगा, अरबपति बनेगा या खरबपति बनेगा, उसके योग होते।
जी बिल्कुल सर होता है। सो Numerology में हम कहते हैं कि तीन तरह के राजयोग होते हैं। एक राजयोग होता है जब आपके बर्थ चार्ट में चार, पाँच और छः आ जाए तो उसको हम बोलते हैं गोल्डन राजयोग। आप देखोगे, आप डेटा निकाल लो, जितने भी करोड़पति लोग हैं मेजोरिटी लोगों का चार, पाँच, छः लाइन पूरा होता रहेगा। इसके अलावा यदि मैं प्रॉपर्टी की बात करूँ, अब लोग अमीर कैसे बन सकते हैं? एक तो हार्ड कैश पैसे कमा के, दूसरा प्रॉपर्टी बना के भी मैं अमीर बन सकता हूँ। सो प्रॉपर्टी का जो योग है वो है दो, पाँच और आठ। सो यदि मेरे बर्थ चार्ट में दो, पाँच, आठ आता है सो इफेक्टिवली मेरे पास प्रॉपर्टी का योग है। जब भी मेरे पास कोई डेट ऑफ बर्थ आता है, मैं दो, पाँच, आठ देखता हूँ, मेरा पहला क्वेश्चन होता है आपके पास कितना प्रॉपर्टी है, तो वो इंसान भी ऐसा सरप्राइज होता है कि इसको कैसे पता। सो ये सिंपल ट्रिक है, दो पाँच आठ अगर आपके बर्थ चार्ट में है तो डेफिनेटली आपको प्रॉपर्टी का योग बनता है। और तीसरा और सबसे इम्पोर्टेंट मैं कहूँगा, ये दोनों से भी इम्पोर्टेंट है, वो है नौ पाँच एक की लाइन, जो सेंटर की लाइन हमारी आती है बर्थ चार्ट में, उसको हम कहते हैं विल पावर, विल प्लेन. और कोई भी नंबर आपके पास नहीं हो, पर नौ, पाँच और एक यदि ये तीन नंबर मौजूद है, तो इससे ये होता है कि ये इंसान कभी हार नहीं मानेगा। And sky is the limit for success of this particular person. मैं आपको केस स्टडीज़ के साथ बोल सकता हूँ, मुकेश अंबानी देख लीजिए, रतन टाटा देख लीजिए, जितने भी करोड़पति लोग हैं, जितने भी globally, not just in India, globally आप देखोगे सब में नाइन फाइव वन की लाइन कंप्लीट होगी, वो उनके विल पावर के लिए लाइन कंप्लीट होगी और ये लोग सक्सेसफुल है और हम देख भी रहे हैं। सो ये तीन योग है, ये तीन में से कोई एक भी योग यदि मेरे पास है तो भी मेरे पास कैपेबिलिटीज़ है कि मैं करोड़पति अरबपति बन सकता हूँ।
मैंने palmistry में भी देखा है, जिनके मंगल मजबूत होते हैं उनके पास रियल में जमीनों से काफ़ी अच्छा पैसा वो लोग एक्वायर कर पाते हैं।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ऐसा कोई योग
तो जैसे आपने बोला मंगल, Numerology में नौ नंबर जो है वो मंगल को रिप्रेजेंट करता है, राइट। सो नौ इज़ मंगल, पाँच इज़ बुध, एक है मेरा सूर्य। तो जब बुध, मंगल और सूर्य ये तीन स्ट्रांग प्लैनेट्स है, यदि ये तीनों मेरे मजबूत है तो फिर मैं कुछ भी कर सकता हूँ। सिमिलरली दो पाँच आठ जो मैंने प्रॉपर्टी में बोला, पाँच बुध है, आठ शनि है और दो जो है वो है मून, चंद्रमा। तो दो पाँच आठ जो है ये अर्थ एलिमेंट होता है और ये तीन प्लैनेट्स अगर मेरे पास है तो डेफिनेटली मेरी प्रॉपर्टीज़ भी बनेगी। सो डेफिनेटली palmistry और Numerology में भी कुछ ना कुछ कोरिलेशन तो है ही है, क्योंकि ग्रह तो वही है हमारे पास, जो नौ ग्रह है वो सब जगह पे वही है।
हंड्रेड परसेंट कोई कोई एक्स्ट्रा तो क्रिएट कर नहीं पाते।
जी, करेक्ट।
तो Numerology के हिसाब से ये तो आपने बता दिया कि अरबपति करोड़पति, पर एक आप लोग वो भी देखते हो मूलांक और भाग्यांक, तो भाग्यांक का इसका क्या महत्व है?
जी। जी। सो दो चीज़ आपने जिक्र की, एक है मूलांक जो कि सिर्फ डेट ऑफ बर्थ से आता है, सिर्फ डेट से। फॉर एग्जांपल अगर मेरी डेट ऑफ बर्थ है नौ मई नाइनटीन एटी सिक्स, तो नौ जो है वो बन जाएगा मेरा मूलांक। और पूरी डेट ऑफ बर्थ का टोटल अगर मैं करूँगा तो सिंगल डिजिट पे जो डिजिट आएगा वो इस केस में आएगा दो, तो ये जो है ये हो जाएगा मेरा भाग्यांक। सो नॉर्मली जो है इसको हम लेमैन्स टर्म में लोगों को इजीली समझने के लिए ड्राइवर और कंडक्टर भी बोलते हैं, सो दैट लोग इजीली इसको कोरिलेट कर पाए। सो, जैसे कि एक बस में भी होता है कि ड्राइवर का रोल इंपॉर्टेंट होता है, बट डेफिनेटली नेविगेशन के लिए कब ट्रैफिक में फंस गए, किसी को उतारना है, किसी को चढ़ाना है, तो कंडक्टर का भी रोल इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसीलिए ये दोनों जो है सिंक में काम करते हैं। ड्राइवर का रोल डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है और मैं कहूँगा कि ड्राइवर जो है हंड्रेड परसेंट इम्पैक्ट करता है अगर मेरे लाइफ में, तो कंडक्टर जो है वो सेवेंटी फाइव परसेंट इम्पैक्ट करता है। और ख़ास करके जो भाग्यांक या कंडक्टर है वो इंसान की एज जो है थर्टी क्रॉस करने के बाद वो और ज़्यादा एक्टिवेट हो जाता है। सो भाग्यांक का रोल जो है मैं कहूँगा उम्र के तीस साल के बाद जो है वो और ज़्यादा एक्टिवेट होता है और ज़्यादा इफेक्ट देता है अपने लाइफ में।
सब आपने जैसे नाम चेंज की बात की, तो हर व्यक्ति के जीवन में अप डाउन आते हैं।
जी बिल्कुल।
एक जैसा तो जीवन, कितना भी बड़ा उद्योगपति हो या कितना भी बड़ा नेता हो या कितना भी बड़ा हीरो हीरोइन हो, उसके जीवन में अप डाउन आते हैं।
जी। जी।
आपने नाम चेंज किसी का सजेशन किया तो कभी ना कभी तो ऐसे एंटी ईयर्स आते होंगे, तब उसके जीवन में नाम चेंज करने के बावजूद भी तकलीफें आती होगी, ऐसा होता है क्या?
जी। जी बिल्कुल। सो, जब एंटी ईयर्स आते हैं डेफिनेटली एंटी ईयर्स जो है वो लाइफ में स्लो डाउन लाएंगे, ग्रोथ को रोकेंगे, हेल्थ को इम्पैक्ट करेंगे। पर इसको मैं इस तरह से देखता हूँ कि अगर मैंने नेम चेंज नहीं किया तो वो एंटी ईयर में मुझे ज़्यादा नुकसान होगा, पर जब मैंने नेम स्पेलिंग चेंज किया हुआ है, मेरे बर्थ चार्ट के साथ सिंक किया हुआ है, तो वहाँ पे मुझे तकलीफ़ कम होगी। फॉर एग्जांपल यदि मैं हॉस्पिटलाइजेशन की या मेडिकल प्रॉब्लम की बात करूँ, सो ऐसा हो सकता है कि मैंने नेम स्पेलिंग चेंज नहीं किया तो उस केस में मुझे शायद ऑपरेशन लगे, पर नेम स्पेलिंग चेंज करने की वजह से उसके एनर्जी और वाइब्रेशन मेरे जो सिंक में आने की वजह से ऐसा हो सकता है कि उस ऑपरेशन की जगह पे सिर्फ मेडिकेशन से मैं ठीक हो जाऊँ।
अच्छा, तो इतना फर्क।
जी जी डेफिनेटली। सो नेम स्पेलिंग जो है सर आपके लाइफ में 50 टू 60 परसेंट इम्पैक्ट करता है। अभी फॉर एग्जांपल आपका जो डेट ऑफ बर्थ है, आप जिस दिन पैदा हुए वो तो आपका फिक्स हो गया, वो चेंज नहीं हो सकता। आपका मूलांक, भाग्यांक, ड्राइवर कंडक्टर जो भी है ये भी चेंज नहीं हो सकता। आपका बर्थ चार्ट ये भी चेंज नहीं हो सकता। तो ये जो है ये सारी स्टैटिक चीज़ें हैं। डायनेमिक जो है, जो चीज़ आप चेंज कर सकते हो वो है सिर्फ आपका नेम स्पेलिंग। और नेम स्पेलिंग जो है प्रैक्टिकली 50 टू 60 परसेंट इम्पैक्ट करता है। मेरे खुद के केस में किया है कि मैंने खुद के केस में देखा है कि 50 टू 60 परसेंट इम्प्रूव हुआ है मेरा लाइफस्टाइल, मेरा अर्निंग्स, सब कुछ।
तो ये जो Numerology के अंदर एक पर्सनल ईयर भी चलता है, ये भी कॉन्सेप्ट मैंने सुना है, तो ये थोड़ा सा प्रकाश डालेंगे इसके बारे में?
जी। जी जी सर। सो पर्सनल ईयर जो है फॉर एक इंस्टेंस या एक एग्जांपल आपको बताऊं कि कोई आपके पास आता है फॉर कंसल्टेशन और कहता है कि मेरा शादी कब होगा या मेरा जॉब कब लगेगा, मेरा घर कब बनेगा, ये बेसिक सब क्वेश्चंस होते हैं। मुझे बच्चा कब होगा, ये स्टैंडर्ड क्वेश्चंस होते हैं टाइमिंग को लेकर। चाहिए तो सभी को सब कुछ, पर कब होगा ये नेविगेशन जो है हम ये पर्सनल ईयर के कंसेप्ट से कर सकते हैं।
तो शादी का पता चलता है पर्सनल ईयर से,
बिल्कुल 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 सर। सो फॉर एग्जांपल सबसे पहले मैं आपको बता दूं पर्सनल ईयर कैलकुलेट कैसे करते हैं। ये आपको जनरली सोशल मीडिया पे कोई बताएगा नहीं, पर I don't mind in sharing the secrets because general knowledge public के लिए भी ज्ञान जितना है उतना अच्छा ही है।
ज्ञान बांटने से बढ़ता है।
सो पर्सनल ईयर का कैलकुलेशन जो है उसमें आपका जो डेट ऑफ बर्थ है और मंथ ऑफ बर्थ है, ये दो रेलेवेंट है। ईयर ऑफ बर्थ आपका है वो रेलेवेंट नहीं है। करंट ईयर जो चल रहा है वो ईयर आप उसमें ले लीजिए। फॉर एग्जाम्पल अगर मेरा डेट ऑफ बर्थ है नाइन्थ मई 1986, 1986 को मैं निकाल दूंगा, अभी 2024 चल रहा है, सो नाइन्थ मई 2024 ऐसा करूंगा मैं, और ये पूरे डेट ऑफ बर्थ का ये जो पूरे डेट है उसका टोटल लूँगा। तो ये जो टोटल आएगा, ये टोटल आप करोगे तो इस केस में आएगा चार। तो इस साल जो है मेरा पर्सनल ईयर आ रहा है चार। तो चार जो है Numerology में रूल होता है राहु से, सो ये साल जो है वो राहु का है। सो इसी तरह से हर एक जो नंबर है वो पर्सनल ईयर अकॉर्डिंगली कैलकुलेशन आएगा और उस हिसाब से हम गाइडेंस देते हैं क्लाइंट्स को और ये देते हैं कि ये साल अगर पॉजिटिव है तो डेफिनेटली आपका अच्छा होगा, अगर नेगेटिव है तो हम सजेस्ट करते हैं कि स्लो डाउन, कुछ नया मत कीजिए, कुछ नया प्लान मत कीजिए। So this is how we can plan our journey, navigation जो हम बोलते हैं। सो, जब भी हम अभी मैं आपके ऑफिस के लिए आने के लिए निकला, राइट, तो हम ट्रैफिक देख के निकलते हैं कि इतना ट्रैफिक है तो थोड़ा जल्दी निकले, या तो ट्रैफिक कम है तो हम लेट भी निकल सकते हैं। तो ये जो एक गूगल मैप हमको नेविगेशन टूल देता है, उसी तरह से Numerology, पर्सनल ईयर, ये सारे कंसेप्ट जो है ये इसको हम एज नेविगेशन टूल यूज़ करते हैं।
जैसे हमारे palmistry में राहु रेखा के समय लोगों को तकलीफें आती है, जनरली 90% लोगों में मैंने ये चीज़ देखी है।
जी जी जी
तो क्या Numerology में तकलीफ वाले साल हम निकाल पाते किसी के जीवन के?
जी बिल्कुल सर। सो तकलीफ वाले साल जो है मैं कहूँगा कि डेफिनेटली राहु जो है, राहु आपसे हार्डवर्क कराएगा, मेहनत कराएगा। दो ग्रह ऐसे हैं, एक चार नंबर राहु और एक आठ नंबर शनि, ये दोनों ग्रह आपसे हार्डवर्क कराएगा, इजीली कुछ नहीं देगा, पर जब देगा तब छप्पड़ फाड़ के देगा। तो इसीलिए ये दोनों प्लैनेट जो है चार और आठ आपको टेस्ट करते हैं, और यदि आप उस टेस्ट में खरे उतरे, यदि आपने मन लगा के या मन से काम किया है, ऑनेस्टली ईमानदारी से काम किया है, तो साल के अंत में आते आते डेफिनेटली आपको जो है आ, मैं कहूँगा कि बेनिफिट देते हैं। सो इन अ वे इनिशियली आपको लगेगा कि ये साल बहुत स्ट्रगल वाला साल है, पर्सनल ईयर फोर जब आता है खास करके, और पर्सनल ईयर एट भी जब आता है, तब ऐसा लगता है कि ये साल मेरा स्लो होगा, पर एंड में, साल के अंत में आते आते, अक्टूबर नवंबर आते आते आपको ऐसा सरप्राइज मिलेगा, ऐसा गेन मिलेगा कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, क्योंकि आपने स्ट्रगल इतना किया है, हार्डवर्क इतना किया है, तो एंड में कभी-कभी हम उम्मीद छोड़ देते हैं कि यार अभी तो कुछ होगा नहीं, और तब जाके भगवान की जो कृपा होती है, राहु की कृपा कहिए या शनि की कृपा कहिए, तो ये दो साल चैलेंजिंग होते हैं, पर डेफिनेटली आपको रिजल्ट्स देंगे।
सारा दुख नहीं।
इसके अलावा पर्सनल ईयर टू जो है वो चंद्रमा का है। अब चंद्रमा जो है वो पंद्रह दिन बढ़ता है, पंद्रह दिन घटता है। तो उसी तरह से लोगों के मूड स्विंग्स भी होते हैं, और स्लो चंद्र जो है वो एक स्लो प्लैनेट है, शांत प्लैनेट है, तो उसीलिए उस साल में भी जो है वो आपको ग्रोथ इतना देखने नहीं मिलेगा, पीसफुल ईयर रहेगा, पर मॉनेटरी ग्रोथ बोलो या बिजनेस में ग्रोथ उतना नहीं होता। और जो आखिरी है वो है पर्सनल ईयर नौ, मंगल का साल। सो मंगल को हम बोलते हैं कि ये ऑडिट पीरियड है। आपने जो भी पूरे साल में या पूरे आठ नौ साल में जो आपने किया है उसका पूरा लेखा जोखा जो है वो मंगल आपको देगा। सो यदि सेम चीज़ आती है कि यदि आपके कर्म सही है पूरे आठ नौ साल में, तो डेफिनेटली मंगल भी आपको मंगल करेगा। या तो मंगल जो है वो बहुत ही फियर्सी प्लैनेट है, स्ट्रांग प्लैनेट है, फायरी प्लैनेट है। सो मंगल आपको यहाँ भी सक्सेस भी दे सकता है और मंगल आपको पटक भी सकता है। ये सब आपके कर्म के कर्मा पे डिपेंड करेगा कि आपका काम कैसा है। सो उसको हम कहते हैं पर्सनल ईयर नौ को हम कहते हैं ऑडिट पीरियड। यदि आपने अच्छा काम किया है, मेहनत की है तो रिजल्ट मिलेगा, यदि नहीं किए तो आपको फटका भी मिलेगा।
और कई लोगों के जीवन में मैंने देखा एक तो एक्सपेंसिव लाइफ होती है उनकी, यानी अगर वो हज़ार रुपया कमा रहा है तो उसके सामने नौ सौ का खर्चा हो जाता है या दो सौ का खर्चा हो रहा है, दो हज़ार का खर्चा हो रहा है।
जी। जी। जी।
तो क्या Numerology में ऐसा पाँच पाँच साल का या चार चार साल का या पूरे जीवन में ये खर्चालू रहेगा, ऐसा कुछ दिखता है?
जी। जी बिल्कुल। सो कुछ नंबर ऐसे हैं कि फॉर एग्जांपल शुक्र का नंबर है। शुक्र जो है वो आपको देता है, शोहरत देता है, दौलत देता है, पर साथ ही में शुक्र जो है आपको लैविश लाइफस्टाइल भी देता है। सो आपको एक लाइफस्टाइल जीने की एक आदत हो जाती है कि बड़ा घर, बड़ी गाड़ी, सब कुछ बड़ा बड़ा चाहिए, ब्रांडेड कपड़े। तो ये शुक्र जो है वो आपको इस तरफ खींच के लेके जाएगा। दूसरा जो है, दूसरा ग्रह या दूसरा जो नंबर है मैं कहूँगा चार नंबर, खास करके जब राहु आपके बर्थ चार्ट में मल्टीपल टाइम्स आ जाता है, दो या उससे ज़्यादा बार, तो उस केस में ऐसा होता है कि हम कहते हैं कि पेनी वाइज पाउंड फुलिश, कि एक रुपया कमाने के लिए मैं दो रुपया तीन रुपया डाल दूंगा। और ख़ास करके जो लोग शेयर मार्केट में डील करते हैं उसमें लालच ऐसी आ जाती है कि इनिशियली मैं कमाऊंगा, पर जब मैं गवाऊंगा तो वो पैसा वापस लाने के लिए मैं उससे तीन गुना दो गुना भी मैं खर्च कर दूंगा।
तो वो योग दिखते हैं क्या इसमें?
जी जी बिल्कुल दिखते हैं सर। तो इसलिए खास करके मैं जब शेयर मार्केट की बात करता हूँ तो लोगों के कान खुल जाते हैं, क्योंकि सबको आजकल आप देखो ठेले वाला भी शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर रहा है, सभी लोग कर रहे हैं।
या नहीं, अच्छी बात भी है, कोई गलत नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल, तो अच्छी बात है, पर हमको ये भी देखना है कि क्या मेरे आ, मेरे योग बनते हैं शेयर मार्केट में कमाने के, क्योंकि मार्केट में भी अलग अलग सेगमेंट्स है।
हम आपको गाइड कर सकते हैं कि आपको किस सेगमेंट में इन्वेस्ट करना चाहिए जिससे आपको फ़ायदा होगा। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो Numerology की मदद से, और डेफिनेटली मेरा बेसिक प्रोफेशन जो है वो चार्टर्ड अकाउंटेंसी है, तो वो दोनों को मर्ज करके हम डेफिनेटली लोगों को हेल्प कर सकते हैं। Numerology प्लस फाइनेंस नॉलेज की आप कौन से सेक्टर में इन्वेस्ट कीजिए, या आप कैश सेगमेंट में कीजिए, या फ्यूचर्स एंड ऑप्शन से दूर रहिए, ये सारे गाइडेंस जो है हम Numerology की मदद से भी देते हैं लोगों को।
कोई ऐसा किस्सा आया है कि कोई जेल यात्रा का उसका सहयोग दिखा हो, ऐसा कोई Numerology में ऐसा योग दिखता है कि ये व्यक्ति जेल जाएगा?
जी। <clears throat> जी, बिल्कुल दिखता है कि खास करके जब मेरा ड्राइवर कंडक्टर एंटी आ जाता है, जब ड्राइवर कंडक्टर समझो 1 और 8 आता है, 3 और 6 आता है, या 2 और 8 आता है, तो ये केसेस में ऐसा पॉसिबल है कि जेल हो सकती है। साथ ही साथ 4 3 8 की लाइन भी अगर मेरी कभी-कभी पूरी होती है और ड्राइवर कंडक्टर एंटी है, तो चांसेस और बढ़ जाते हैं कि मेरी जेल हो सकती है। और कब होगी वो भी हम टाइमिंग भी देख सकते हैं कि जब मेरा एंटी ईयर चल रहा है, जब मेरा कोई नेगेटिव ईयर चल रहा है, उस साल में भी जेल होने की संभावना होती है। तो ये सारी चीज़ों को संकलन करके हम बोल सकते हैं कि इस इंसान को जेल भी हो सकती है और किस साल में हो सकती है वो भी बोल सकते हैं।
और कितने साल रह कर आएगा ये पता चलता है?
जी, जी, वो भी बोल सकते हैं। जी, जी, वो भी बोल सकते हैं कि बेसिकली जो एक कंसेप्ट है महादशा, राइट।
यस।
सो जब महादशा होती है वो एक पर्टिकुलर पीरियड के लिए होती है। सो महादशा का एक जो 8 साल का पीरियड, 9 साल का पीरियड, हर एक महादशा चेंज होते रहती है। तो वो किस ग्रह की महादशा है, यदि वो पॉजिटिव ग्रह है तो वो जल्दी छूट भी जाएगा, यदि वो नेगेटिव ग्रह है, राहु है या शनि है या मंगल है, तो उस केस में जो है वो पीरियड जो है लंबा भी हो सकता है। तो ये सारे कंसेप्ट्स, महादशा, पर्सनल ईयर, ये कंसेप्ट्स को मिक्स करके हम डेफिनेटली प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि कितने साल की जेल होगी।
क्या हम कोई एमएलए बनेगा, एमपी बनेगा, क्या Numerology से जान पाते, या नगर सेवक बनेगा या सरपंच बनेगा?
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल सर। अभी अभी सर हरियाणा के इलेक्शंस हुए हैं और <laughs> मैं नाम नहीं बता सकता, पर बिल्कुल मैं, और वो जायज़ भी नहीं है।
हाँ, पॉलिटिकल नाम बताना भी अच्छी बात।
डेफिनेटली हमारे फील्ड में secrecy is the main thing which which we should maintain. But Haryana elections में 2-3 कैंडिडेट्स को मैंने सपोर्ट किया है, राइट। एक कैंडिडेट थे जो कि एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वो चीफ मिनिस्टर बनेंगे। मैंने उनको साफ-साफ कह दिया कि सर आपको टिकट भी नहीं मिलेगी। So he was very confident, बहुत हाई लेवल के इंसान है, डेफिनेटली पार्टी में भी उनका दर्जा अच्छा है।
अच्छा, यानी टिकट तक के चांसेस नहीं थे,
मैंने उनको क्लियरली बोला सर टिकट भी नहीं मिलेगी और आपका कोई अपना होगा जो आपको धोखा देगा। ये वर्ड्स में मैंने उनको बोला था। उन्होंने इतना सीरियसली शायद नहीं लिया और डेफिनेटली जब लिस्ट आई, मैंने लिस्ट में देखा उनका नाम नहीं था।
लिया नहीं।
मैंने उनको कॉल करने की भी मेरी हिम्मत नहीं हुई क्योंकि ऑब्वियसली वो इंसान दर्द में होगा, उनको वापस कॉल करके अच्छा नहीं लगता।
सही।
सो बट बेसिकली ये चीज़ मैंने प्रैक्टिकली देखी है। अभी महाराष्ट्र में इलेक्शंस आ रहे हैं तो काफ़ी कैंडिडेट्स अभी टिकट्स शुरू होंगे, तो ऑलरेडी काफ़ी लोग टच में हैं कि मेरा टिकट क्या होगा। पर प्रॉब्लम ये होता है कि रेमेडीज़ करने का भी टाइम नहीं होता, ये लोग आते हैं उस टाइम पे कि <laughs> जी।
मैंने देखा है नेता लोगों को एकदम पास में दो तीन महीने के आसपास में ही आते हैं।
एकदम डेड एंड पे है कि हाँ, एकदम डेड एंड पे आके फिर तभी हम कुछ कर भी नहीं सकते, बट डेफिनेटली हम प्लान कर सकते हैं।
तो Numerology में क्या हम किसी का ये बता सकते हैं ये साल में इसकी प्रॉपर्टी आएगी?
बिल्कुल सर, जब खास करके मैं कहता हूँ कि पर्सनल ईयर 8 जब होता है, वो शनि का साल है, शनि आपको प्रॉपर्टी दे के जाएगा। इसके अलावा जो है पर्सनल ईयर 5 है, वो भी आपको प्रॉपर्टी दे सकता है। तो हम डेफिनेटली वो कहते हैं कि हम कंसल्टेशन में सबका ये क्वेश्चन होता ही है कि मेरा घर कब बनेगा, सबका सपना होता है, सभी इंसान का सपना होता ही है कि मेरा घर कब बनेगा, तो वो सबका सपना होता ही है और वो क्वेश्चन आता ही है।
नेचुरल है। आम इंसान का
तो हम यही पर्सनल ईयर के कंसेप्ट से अ, उसको आंसर कर सकते हैं कि ये साल में आपके योग है, तो अकॉर्डिंगली आप प्लान कीजिए।
कोई ऐसा किस्सा बताओ ना कि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो, ऐसी कोई डेट ऑफ बर्थ आई हो आपके पास जो आप थोड़े से विचलित हुए हो।
हम्म। जी। जी, तो सर टिपिकली ऐसा होता है कि एक डेट ऑफ बर्थ आई थी मेरे पास कि बहुत अच्छी डेट ऑफ बर्थ, राजयोग सारे बन रहे हैं, सब हो रहा है। तो मैंने उनको बोला कि बॉस आपका तो सब कुछ सही है। वो बोला क्या सही है, मेरा ना खुद का घर है, ना मैं रेंट भी तो भर पा रहा हूँ, मेरा कुछ है नहीं, तो मैं किस तरह से आप बोल रहे हो कि मेरे राजयोग है।
हम्म,
तो और तब तो मैंने नई नई प्रैक्टिस शुरू की थी, ये आज, आज से कुल चार से पाँच साल, पाँच साल पहले की बात है। तो जब ऑब्वियसली हम नए नए होते तो थोड़े घबराहट भी होती कि यार ये प्रेडिक्शन गलत हो गया, ऐसा कैसा हो गया। तो तभी वो भी मुझे घबराहट हुई, बट फॉर्चुनेटली अपना बेस जब क्लियर होता है, जब अपना लॉजिक क्लियर होता है, तब डरने की ज़रूरत नहीं होती है। तो मैंने उस इंसान को फिर पूछा कि या तो आप झूठ बोल रहे हो, वो मेरे सामने ऐसे लेडी थी, वो मेरे सामने ऐसा देख रही है, या तो आपका डेट ऑफ बर्थ सही नहीं है। तो उसको गुस्सा आ गया, तो उसने मेरे को आधार कार्ड दिखाया, सर ये देखो ये मेरा आधार कार्ड, इस पर मेरा डेट ऑफ बर्थ यही है। तो अगेन मैं डर गया, यार आधार कार्ड पे भी ये डेट ऑफ बर्थ है। बट फिर भी अपने को ये पता है कि इंडिया में ऐसा होता है कि स्कूल में एडमिशन के लिए डेट ऑफ बर्थ आगे पीछे कर देते हैं, साल आगे पीछे कर लेते हैं, मंथ आगे पीछे कर लेते हैं। तो मेरा लॉजिक कहता है कि Numerology प्रेडिक्शन गलत तो नहीं हो सकता। हाँ, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, आई कैन से 100% नहीं, बट 90-95 प्रेडिक्शन तो सही होता ही है। ये इंसान बोल रहा है कुछ सही नहीं है, तो फिर डेफिनेटली कुछ प्रॉब्लम है। तो मैंने उनको फिर भी फर्मली बोला कि मैडम, मैं हो सकता है मेरे से गलती हुई, पर मुझे अभी भी लगता है कि आपका डेट ऑफ बर्थ गलत है, आप चेक कीजिए, आप पूछिए, किसी को पूछिए अपने फैमिली में। तो वो गुस्से में उसने उस दिन तो मेरे से बात नहीं की, वो कॉल डिस्कनेक्ट हो गया, जूम कॉल था, तो शी सेड ओके ठीक है।
ठीक,
दूसरे दिन she connected back and she told me sorry for being harsh, you are right, मुझे डिस्क्लोज नहीं करना था, but I am an adopted child, मुझे मेरा डेट ऑफ बर्थ नहीं पता है।
सो, ऐसा होता है काफ़ी बार कि डेट ऑफ बर्थ गलत होने की वजह से obviously because everything is based on that. तो अगर आपका बेस ही गलत है, डॉक्यूमेंट ही गलत है या बेस इनपुट ही गलत है, तो ऑब्वियसली आउटपुट भी <laughs> गलत ही आएगा।
नेचुरल।
तो इस चीज़ से यही सीखना है कि आप जब इस प्रैक्टिस में हो या किसी भी प्रैक्टिस में हो, आपका बेस सही होना चाहिए कि कोई भी आपको चैलेंज करे तो आप जो है उसको प्यार से टैक्टिकली हैंडल कर सके। ऐसा नहीं है कि आप भी उसको एग्रेशन दिखाओ, क्योंकि क्लाइंट को आप एग्रेशन नहीं दिखा सकते। तो ये एक इंपॉर्टेंट लर्निंग था मेरे शुरुआत के दिनों में। तो ये एक इंपॉर्टेंट केस स्टडी था। दूसरा एक पांच ऐसी केस स्टडी है बैक टू बैक कि बहुत ही ज़्यादा चैलेंजिंग थी कि सबसे पहली जो मेरी केस स्टडी थी which is again relation to वंश वृद्धि, बच्चा नहीं होता है, उसको बेसिकली प्रॉब्लम था।
अच्छा,
एक कपल थे, दोनों पढ़े लिखे कपल थे and they were trying hard. चार आई वी एफ उनके फेल हो चुके थे। डॉक्टर्स ने कह दिया था कि this lady can not be become pregnant because उनके एग्स में इशू है, so you will have to go for surrogacy. तो ये कुछ अप्रैल महीने की बात है, वो लोग मेरे पास आए कि sir obviously female will not be comfortable with surrogacy because वो she said कि सर इसमें मेरा अपना कुछ नहीं होगा तो उस बच्चे को मैं उतना जो उसका ड्यू होगा रिस्पेक्ट या प्यार मैं नहीं दे पाऊँगी। अब आई वॉज ऑल्सो कि, और उनके जो डॉक्टर थे his experience was more than my age. Doctor का एक्सपीरियंस चालीस साल, मेरा एज thirty five years, thirty six years जो भी था उस टाइम पे। So basically I was also in shock कि जब डॉक्टर लोग कुछ नहीं कर पा रहे तो आई टोल्ड देम कि बस केस कॉम्प्लिकेटेड है but let us give it a try. जो भी पॉसिबल थी रेमेडीज़ मैंने तीन चार रेमेडीज़ उनको सजेस्ट की और यू वोंट बिलीव कि दिस कपल कंसीव्ड नेचुरली, आईवीएफ नहीं ना कोई medication, because obviously they had given up hope, उन्होंने सब बंद कर दिया था।
वाह,
Naturally all of a sudden, ये अप्रैल की बात है, सितंबर में रात को साढ़े ग्यारह बजे मुझे कॉल आता है, रात को साढ़े ग्यारह बजे टाइम भी याद है कि sir my wife is pregnant, नाम नहीं बताऊंगा of course, but she said sir my wife is pregnant and I was like, मैं खुद शॉक में। हम डेफिनेटली उम्मीद रहती है सभी को, ऊपर वाले पे भरोसा होता है, पर इतना शॉकिंग कि नेचुरल कंसेप्शन जब सब कुछ छोड़ देने के बाद, तो ये जो रेमेडीज़ जो मैंने दो तीन उनको सजेस्ट की, ये बेसिकली मेरा यूएसपी बन गया। इसके बाद ऐसे और पांच केसेस आए और सभी केसेस में जो है सक्सेस स्टोरी ऐसा ही है। और doctor was shocked, doctor admitted in the delivery room कि this is a miracle, this is not possible. तो डॉक्टर ने मुझे बुलाया पर्सनली एंड ही टोल्ड मी कि boss this is something which is divine. So medical science is also accepted that ऊपर वाला भी कोई होता है।
सर, जो चार नंबर को इतना गलत बताया जाता है, क्या रियल में चार नंबर इतना गलत होता है Numerology के हिसाब से?
जी। सर मैं दो नाम लूँगा, आप समझ जाइए। सरदार वल्लभ भाई पटेल जो प्राइम प्राइम मिनिस्टर बनते बनते रहे और उनका नाम आज भी जो है पूरे इंडिया में इज्जत से लिया जाता है। दूसरा नाम है अमित शाह। दो ही नाम मैं लूँगा, अब रिजल्ट आपके सामने है, ठीक है। जो देश को आगे लेके जाने का काम ऑब्वियसली अमित शाह ने नरेंद्र मोदी जी के साथ मिलके जो उनकी जोड़ी है, और सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भी जो स्ट्रांगली उस ज़माने में किया, अब ये लोग भी सक्सेसफुल तो है ही है, राइट। चार नंबर का मैं कहूँगा सर जो है, एक दुख के साथ कहना पड़ता है कि अपने देश में जो है डर का बिजनेस बहुत होता है, खास करके अपने फील्ड में, कि लोग डराते बहुत है, राहु की महादशा, शनि की महादशा।
ये बहुत बड़ा बहुत बड़ा प्रॉब्लम है।
जी सर, हम भी इस फील्ड में हैं, पर मैं इसी चीज़ के लिए अ, मैं हमेशा कहता हूँ कि हमें, मेरे स्टूडेंट्स को भी मैं कहता हूँ कि डर का बिजनेस कभी मत करो। लोग आपके पास आते हैं सॉल्यूशन के लिए, आपके दो मोटिवेशनल वर्ड्स भी उनको कॉन्फिडेंस देके जाएंगे और उनको रिजल्ट देके जाएंगे। उन-, उनमें कैपेसिटी नहीं होगी तो भी वो करके जाएंगे। तो इसलिए यही चीज़ है, राहु की महादशा, शनि के नाम से भी बहुत सारे बिजनेसेस चलते हैं, शनि की दशा है, ये करवा लो वो करवा लो। तो राहु और शनि ये दो ग्रह मैं कहूँगा कि, अ, अपने इंडिया में इतने बदनाम है, पर जेन्युइनली मैं कहता हूँ कि राहु चार नंबर वाले का जो दिमाग है, अगेन जो नो-, दो नाम मैंने दिए, जहाँ से आपकी और मेरी सोच खत्म होगी वहाँ पे इनकी सोच या इनका माइंडसेट जो है वो शुरू होगा। तो इनके पास अब आप राहु का भी फोटो देखोगे गूगल करके, आपको तो पता ही होगा, बट जनरल पब्लिक के लिए कह रहा हूँ कि जब भी आप राहु का फोटो गूगल करोगे आपको सिर्फ सर दिखेगा, बॉडी नहीं है, क्योंकि बॉडी जो है वो नीचे का जो धड़ है वो केतु है, राइट। सो राहु के पास सर तो है, सो जो दिमाग है, जो शक्ति है, वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है। और हमेशा एक देखा गया है कि जब भगवान कुछ छीन लेता है तो इंट्यूशन पावर या और कुछ पावर ऐसा दे देता है उस इंसान को जो उसके लिए सक्सेस की चाबी बन सकती है। तो इसीलिए मैं कहता हूँ राहु के पास जो दिमाग है वो और किसी भी नंबर के पास नहीं। सो ये जो डर का बिजनेस है उसके वजह से राहु बदनाम है, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है sir.
Vyomessh ji, आपको मैं जानकारी दे दूं, मेरी डेट ऑफ बर्थ थर्टीन है
ग्रेट सर. <laughs> सो thirteen,
और मेरा भाग्यांक सेवन है,
ग्रेट. सो फोर और सेवन, सो डेफिनेटली सर ये जो कॉम्बिनेशन है फोर सेवन, यही है जो आपको Occult में लेके आया। मैं हमेशा कहता हूँ फोर सेवन का जो कॉम्बिनेशन है, ये कॉम्बिनेशन बेस्ट है Occult के लिए, और आप जीते जाते एग्जाम्पल हो, इतना सक्सेसफुल हो आप।
पर साहब चार नंबर संघर्ष तो करवाता है।
डेफिनेटली सर, वही मैंने आपको शुरुआत में भी कहा कि हार्ड वर्क कराएगा, आपको फ्री में कुछ नहीं मिलेगा, मुफ्त की रोटी नहीं मिलेगी, पर संघर्ष कराएगा। पर सर जो संघर्ष के बाद जो फल मिलता है उसका मजा ही अलग है। अगर आज मैं आपको कहूँ कि आप कुछ मत करो, आपको मैं एक करोड़ रुपया दे दूंगा, आपको इतनी खुशी नहीं होगी जो मेहनत करने के बाद एक करोड़ रुपया मिलेगा, वो खुशी ही अलग होती है सर। तो वो सेटिस्फेक्शन लेवल अलग होता है।
पर संघर्ष तो काफी करवाता है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल, संघर्ष तो होगा ही सर।
तो मेरे तो दोनों एंटी नंबर है, यानी चार और सात जिसको अच्छा नहीं गिना जाता है Numerology में।
जी, चार और सात जी, पर सर चार सात जब साथ में आते हैं, सर और धड़ साथ में आ गया, तो डेफिनेटली एक कॉम्बिनेशन मेरे हिसाब से है कि बॉडी कंप्लीट हो गई।
अच्छा अच्छा,
सो, मैं कहता हूँ कि चार और सात और खास करके Occult फील्ड के लिए तो अल्ट्रा बेस्ट कॉम्बिनेशन है, बेस्ट नहीं अल्ट्रा बेस्ट कॉम्बिनेशन है।
नहीं, इसने मुझे रिसर्च तो करवाया काफ़ी palmistry के अंदर।
जी सर, बिल्कुल बिल्कुल।
हो सकता है मेरा ये चार और सात का कॉम्बिनेशन नहीं यहाँ तक पहुँचाया मुझे।
जी जी डेफिनेटली। जी जी बिल्कुल।
सब एक और बहुत बड़ा प्रॉब्लम चल रहा है, इसके बारे में प्रकाश डालने की आप मेरी इच्छा है कि आप कुछ डालिए।
जी।
घड़ी के बारे में आजकल बहुत डराया जाता है, ऐसी घड़ी पहनो, ये नहीं पहनोगे तो ये हो जाएगा, इस तरह का डायल नहीं होगा तो ये होगा, गोल्डन कलर होगा तो ये होगा, सिल्वर कलर होगा तो ये होगा, रबड़ का बेल्ट होगा तो ये होगा। मैं तो घड़ी का चाहक इंसान हूँ, मैं तो दो चार वीडियो देख लिया, डर लिया।
जी।
फिर आपका भी मैंने एक वीडियो देखा घड़ी के बारे में।
जी।
अब मेरे पास कम से कम बारह पंद्रह घड़ियाँ है, बहुत ज़्यादा कोई कॉस्टली नहीं है, पंद्रह बीस हज़ार की रेंज की सारी घड़ियाँ है, पर अब वो थोड़ा हिचक होती है।
जी। Correct करेक्ट करेक्ट डेफिनेटली. तो आ, सर घड़ी के बारे में पता नहीं, एक चीज़ मुझे भी नहीं पता, मैंने तो वीडियो ऐसे ही जनरल जानकारी के लिए डाला था और आज आई थिंक घड़ी से रिलेटेड चार वीडियोस है मेरे यूट्यूब पे। उसमें से जो पहला वीडियो है वो I think one lakh eleven thousand views कुछ क्रॉस हो चुका है, ये कुछ दो तीन दिन पहले मैंने देखा था। दूसरा एक वीडियो वो फिफ्टी थाउजेंड क्रॉस ऑलमोस्ट आसपास ही है। और सभी वीडियोस मुझे भी पता नहीं घड़ी के वीडियोस इतने क्यों चल रहे हैं। तो और अगेन सेम चीज़ कहूँगा मैं, डर का बिजनेस मैं अवॉइड करता हूँ। मैं सिंपलिस्टिकली जो है लोगों को इन्फॉर्मेशन देता हूँ और गाइडेंस देता हूँ। तो मेरा सिंपल गाइडेंस वही होता है कि आप जो है मेटालिक रिस्ट वॉच पहनिए, क्योंकि रबर और जो लेदर है they are not good conductors of energy, they are slow, ये साइंस कहता है, मैं नहीं कहता। सो देयरफॉर इसीलिए मैं रेकमेंड करता हूँ कि आप मेटालिक रिस्ट वॉच ही पहनिए, ठीक है। और गोल्डन और सिल्वर का जो लॉजिक है कि लोगों के बर्थ चार्ट में जो है समझो छः नंबर मिसिंग होता है, तो छः नंबर का जो एलिमेंट है मेटल एलिमेंट है और वो गोल्ड एलिमेंट है, और सात नंबर जो मिसिंग है उसका जो एलिमेंट है वो है सिल्वर एलिमेंट है। इसलिए हम रेकमेंड करते हैं कि गोल्ड और सिल्वर का कॉम्बिनेशन पहनिए या सिर्फ गोल्ड पहनिए। ये एक गाइडलाइन मैं नॉर्मली लोगों को देता हूँ। और जहाँ तक डायल की बात है, ठीक है, मैं पर्सनली ऐसा मानता हूँ कि डायल जो है वो सबका अपना अपना पर्सनल चॉइस होता है। मुझे किसी को क्रोनोग्राफ पसंद है, मुझे तो घड़ियों का बहुत शौक है, मेरे पास बहुत सारी घड़ियाँ हैं।
सेम।
तो इनफैक्ट ये घड़ी जो मैंने पहनी है ये मैंने दो दिन पहले ही ली है, और वो भी कैसे ली कि एक क्लाइंट, ऑब्वियसली वो रिस्ट वॉच का वीडियो देख के लोग कंसल्टेशन करते हैं, तो एक क्लाइंट ने मुझे लिंक भेजा कि सर ये घड़ी मैं ले सकता हूँ क्या?
अच्छा, हाँ,
उसने मुझे फ़ोटो भेजा, बोला सबसे पहले मुझे लिंक भेज, ये घड़ी मुझे पसंद आई है, मैं मैं तेरे से पहले मैं ले लेता हूँ। और जेन्युइनली उसके पहले मैंने ये घड़ी ऑर्डर कर ली। तो पॉइंट ये है, डायल डेफिनेटली पर्सनल चॉइस है, आपके ऊपर है। सिर्फ एक गाइडलाइन है उसमें कि ब्लैक कलर आप अवॉइड कीजिए।
क्योंकि अगेन ब्लैक जो है वो शनि है, स्लो डाउन है और शनि जो है वो आपसे हार्डवर्क कराता है और डेफिनेटली आप हो या मैं हूँ, किसी को हार्डवर्क करना इतना पसंद नहीं है। डेफिनेटली हम मेहनत करते हैं, हार्डवर्क करते हैं, बट गिवन अ चॉइस किसी को इंडिया में जो है हार्डवर्क पसंद नहीं है। तो इसीलिए जो है कि ब्लैक अवॉइड कीजिए। इसके अलावा green dial, white dial, golden dial, silver dial आप पहन सकते हो। फिर दूसरी एक क्वेश्चन आता है कि सर अंदर जो नंबर्स होने चाहिए नहीं होने चाहिए, रोमन होने चाहिए या वन टू थ्री होना चाहिए।
अरे रोमन होने चाहिए। <laughs>
तो उसमें भी कैसा है कि मैं कहता हूँ कि रोमन नंबर जो है वो सबसे पुराना जो न्यूमरिक सिस्टम है वो रोमन सिस्टम है, इसीलिए रोमन प्रेफरेबल है। खास करके रोमन नंबर होने की वजह से क्या होता है कि आप जो है अपने एरिया से दूर, अपने एरिया से दूर के लोगों को, फॉर एग्जांपल यदि मैं मुंबई में बैठा हूँ तो मैं दिल्ली के साथ बिजनेस कर सकता हूँ, कोलकाता के साथ बिजनेस कर सकता हूँ। ऐसा एक्सपीरियंस कहता है कि रोमन नंबर होने से आपको, और जेन्युइनली मैंने जब से रोमन वॉचेस पहननी शुरू की है मेरे ग्लोबल क्लाइंटेल्स बहुत बढ़ गए हैं। मेरे पास आज मैं कहूँगा मुंबई के क्लाइंट वन परसेंट है और ओवरसीज़ के client Australia, US, UK, Canada, you can say seventy to seventy five percent are global clients as far as my, और ये मेरा एक्सपीरियंस है रोमन नंबर्स पहनने के बाद। पर डेफिनेटली ऐसा होता है कि कुछ घड़ियाँ होती है जिनमें रोमन नंबर्स नहीं होते, वन टू थ्री होते हैं, तो ठीक है, मैं कहता हूँ आप वो भी पहन सकते हो, आपके ऊपर है। प्योरली इट इज़ टेस्ट और जो है आपका खुद का प्रेफरेंस के ऊपर है। मैं सिर्फ गाइडलाइन देता हूँ, अदरवाइज डेफिनेटली ऐसा होगा कि मुझे पसंद नहीं है फिर भी मैं पहन रहा हूँ तो भी वो वो चीज़ रिजल्ट नहीं देगी। तो वैसा है, आपके कंफर्ट के ऊपर है और तो अकॉर्डिंगली आप पहनिए, सिर्फ ब्लैक अवॉइड कीजिए, बाकी जो है ये बेसिक गाइडलाइंस मैंने डिस्कस कर ली, तो वो बेसिस पे आप डिसाइड कर सकते हो।
अभी मैंने अभी जो घड़ी पहनी है उसमें लाइन है, खाली लाइन है, तो इसका क्या?
जी, लाइन है। जी, तो ये भी मेरे पास तीन घड़ियाँ है जिसमें सिर्फ लाइन है, तो वो भी घड़ियाँ काम कर रही है, मतलब अच्छा ही रिजल्ट दिया है उन्होंने भी। और ये जो खास करके लाइन होती है उसके ऊपर आप देखोगे, ऊपर जो सेकंड का कुछ ना कुछ लिखा होगा, सिक्सटी, फिफ्टी फाइव शायद ऐसा लिखा होगा।
नहीं, इसमें तो ये घड़ी में तो कुछ लिखा नहीं,
अच्छा, तो यदि वैसा लिखा है तो मैं कहता हूँ वो घड़ी भी चलेगी जिसमें आ, सिर्फ लाइन से पर ऊपर कुछ ना कुछ डिजिट है तो भी चल जाएगा। तो मेरी तरफ से जो है फुल फ्लेक्सिबिलिटी रहती है, मेरी घड़ी हो या जो भी रेमेडीज़ भी हो, मैं उसमें भी रेमेडीज़ में भी मेरी फुल फ्लेक्सिबिलिटी है कि भाई अभी इंडिया हो या कहीं भी ओवरसीज़ हो, लोगों को फ्लेक्सिबिलिटी नहीं देंगे तो एक ऑब्लिगेशन लगता है कि अरे ये कैसे करूँगा, नहीं होगा। सो जितना हम फ्लेक्सिबिलिटी देंगे, जितना फ्रीडम देंगे, उतना वो लोग दिल से और मन से करेंगे।
दिल से मन कर।
तो ऐसा है।
तो ये आजकल ये डिजिटल क्लॉक का बहुत ज़माना आया, उसमें एप्पल वॉच से बराबर, और फिर जो लो बजट वाली भी बहुत सारी वॉचें आने लग गई, तो ये इसका कोई फ़र्क पड़ता है जीवन में?
जी, डेफिनेटली एप्पल वॉच। जी। जी, जी। जी। जी, तो आजकल जो है लोग काफ़ी डिजिटल वॉचेस पहन रहे हैं, तो मैं फिर भी रेकमेंड करूँगा खास करके एप्पल की वॉचेस जो है उनका डायल जो है वो स्क्वायर आता है।
और मैं प्रेफर करता हूँ राउंड डायल, क्योंकि राउंड डायल में जो है कंटिन्यूटी रहती है। जब आप स्क्वायर, रेक्टेंगल, ऑक्टेगॉन या कोई भी शेप देख लीजिए, उसमें एंड्स जो होते हैं, कॉर्नर जो होती है, वहाँ पे जाके एनर्जी रुक जाती है। घड़ी पहनने का साइंटिफिक रीज़न ये है कि ये जो टिक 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 होता है वो आपके बॉडी में जो है वो आपको पता नहीं चलता, बट वो एनर्जी फ्लो हो रहा है, वो आपके ब्लड सर्कुलेशन को भी ये कर रहा है और एनर्जी भी आपके बॉडी में जो है, माइंड और बॉडी में वो सर्कुलेट कर रहा है। इसीलिए मेरा रिकमेंडेशन हमेशा round dial and analogue watch, डिजिटल और मेटल।
और मेटल।
तो डिजिटल में क्या होता है कि वो टिक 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 नहीं होता, उसमें भी अभी कुछ कुछ घड़ियाँ आने लगी है जो टिक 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 करती है, तो वो आप पहन सकते हो। बट उसमें कुछ ऐसा भी है कि आ, शायद वो अल्ट्रा वायलेट रेज या कुछ आई डोंट नो, ऐसा भी कुछ रिस्क होता है, तो मैंने ऐसा सुना है।
मैंने भी देखे, एक दो रील देखी है मैंने।
तो इसलिए प्ले सेफ और मैं कहूँगा ओल्ड इज गोल्ड.
नहीं, मैंने तो अभी तक एक भी डिजिटल क्लॉक खरीदी नहीं है, मुझे पसंद भी नहीं।
<laughs> जी बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट जी जी बिल्कुल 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 सर।
मैं तो ये पुरानी पैटर्न ज़्यादा अच्छी लगती है। सब अभी ये नया साल आ रहा है 2025, हमारे जो श्रोता है, जो सुन रहे हमें, उनका ये समय कैसा जाएगा पूरा साल, उसके बारे में कुछ बता सकते हो तो।
जी करेक्ट जी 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 बिल्कुल सर। तो ये जो साल चल रहा है 2024, मैंने 2023 के एंड में भी प्रेडिक्शंस किए थे कि 24 कैसा होगा, और ये जो साल है वो शनि का साल है 2024। अगर आप टोटल करोगे two plus two plus four, तो शनि संघर्ष कराते हैं, हम देख रहे हैं ग्लोबली रिसेशन हो रहा है, कितने वॉर्स चल रहे हैं सभी कंट्रीज़ में।
एक बीच में बोलूँ साहब,
जी जी
पिछले सालों में मैंने अपने इलाकों में जहाँ मैं रहता हूँ आसपास में इतना रीडेवलपमेंट हो रहा है, इसका क्या कारण?
जी करेक्ट। सो यही है सर, रीडेवलपमेंट जो है, एक तो लॉजिकली भी अगर हम बात करें तो काफ़ी जो बिल्डिंग्स या जो भी है वो पुराने बनते गए हैं, राइट। और ये जो सेंचुरी भी है, और ख़ास करके ये साल जो 2024, 8 नंबर शनि का साल, जैसे कि मैंने आपको कहा शनि और 5 नंबर जो कि बुध का नंबर है, ये रियल एस्टेट से जुड़े हुए नंबर है। सो आपने देखा होगा 24 और 3 साल पहले भी रियल एस्टेट में जो है थोड़ा बहुत बूम आया था जस्ट कोविड के जस्ट पहले।
हाँ, करंट आया था।
सो बेसिकली ये जो साल है तब डेफिनेटली रियल एस्टेट में बूम आएगा। और इस साल भी आप देखोगे वापस कोविड के बाद जो पिकअप लिया है रियल एस्टेट मार्केट में, इन्वेंट्रीज है, पर आप प्राइसेस देखिए, जो प्राइसेस बढ़ रहे हैं, it means that real estate is also gaining pace.
तो मंदी आने के चांसेस है, कौन से साल आने के चांसेस है आपके ज्ञान के अनुसार?
जी सर, तो अभी मैं कहूँगा कि अगला साल जो है मंगल का साल है, 2025 जो है two plus two plus five अगर हम करेंगे, अगेन एक डिस्क्लेमर, ये जेनरिक प्रेडिक्शंस है, राइट।
यस,
हर एक का डेट ऑफ बर्थ अपना अपना होगा, हर एक का पर्सनल ईयर अपना अलग होगा। तो जेनरिकली अगर हम देखें तो ये मंगल का साल है, और जैसे मैंने शुरुआत में कहा कि मंगल जो है वो आपका ऑडिट पीरियड है, तो यदि आपके कर्म सही है तो आपको रिजल्ट मिलेगा, पर यदि आपका कर्म सही नहीं है तो आपको फटके भी खाने पड़ेंगे। तो इसी साल को 2024 शनि था, काफ़ी लोगों के लिए डिफ़िकल्ट गया होगा। अगला साल मैं झूठी उम्मीद नहीं दूंगा, मंगल है, अपने कर्म सही रखिए, कर्म से ही आपको जो है रिजल्ट्स पॉजिटिव मिलेंगे। तो क्विकली अगर हम बात करें नंबर एक की, एक नंबर जो है वो सूर्य है, राइट। मतलब जो इंसान किसी महीने की एक तारीख, दस तारीख, उन्नीस तारीख और अट्ठाईस तारीख को जन्मा है वो रूल होता है एक से। सो एक नंबर वालों के लिए मैं कहूँगा कि ये जो साल है वो ठीक ठाक रहेगा, बाकी लोगों से अच्छा रहेगा, मैं कहूँगा बाकी नंबरों से अच्छा रहेगा और more than average you can say it it will be good. Overall financially कोई इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा। हेल्थ में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, आपको हेल्थ का ध्यान रखना है। दो नंबर वाले की अगर मैं बात करूँ, दो, ग्यारह, बीस और उनतीस तारीख को जो जन्मे हैं उनके लिए जो है दो और नौ आपस में ऑपोजिट नंबर है, क्योंकि दो शांत प्लेनेट है और नौ जो है वो फियर्सी प्लेनेट है। तो मैं कहूँगा ठीक ठाक रहेगा ये साल, ज़्यादा कुछ नया करने की कोशिश ना करें, शांत रहे, जो चल रहा है उसे चलने दीजिए, उसी पे फोकस कीजिए। नया बिजनेस या कोई भी नया डिसीजन, कोई बड़ा डिसीजन इस साल लेना अवॉइड कीजिए। सिमिलरली नंबर तीन वाले जो है, जो इंसान तीन, बारह और तीस तारीख को जो जन्मे है और इक्कीस तारीख ऑफ कोर्स, तो ये लोग जो है वो रूल होते हैं जुपिटर से, यानी गुरु से। गुरु और मंगल जब साथ में आते हैं, नॉलेज बढ़ेगा, नो डाउट आपका नॉलेज बढ़ेगा, आपको सीखने मिलेगा, पर मॉनेटरी गेन्स होंगे या नहीं ये again it is it is a difficult question to answer, क्योंकि मंगल जो है वो भी एक थोड़ा संघर्ष वाला प्लानट है, वो आपको हार्डवर्क कराएगा। तो हार्डवर्क का साल होगा, नॉलेज आपका बढ़ेगा। तीन नंबर वालों के लिए आप कुछ नया सीखोगे, आप कुछ नया ग्रो करोगे, पर monetarily it can be fifty fifty. So आपको पैसे बचाने हैं, वो भी ध्यान रखना है, सेविंग्स करनी है, राइट। और चार नंबर जो है वो राहु है। चार तारीख, आप चार नंबर हो, चार तारीख, तेरह तारीख, बाईस तारीख को जो जन्मे है और इकतीस तारीख को जो जन्मे है वो रूल होते हैं राहु से। अब राहु तो नेचुरली भी मेहनत करवाता है, और जब राहु और मंगल भी साथ में आएंगे तो डेफिनेटली मेहनत और हार्डवर्क तो होगा ही। तो सर आपके लिए भी ये साल जो है वो हार्डवर्क का ही होने वाला है।
हम तो जीवन में हमेशा संघर्ष करते आए हैं।
तो और, और मैं हमेशा कहता हूँ कि चार नंबर वाले जो है एक एज के बाद उनको हार्डवर्क की आदत ही पड़ जाती है, उनको कभी आराम भी मिल जाए तो कुछ अधूरा अधूरा लगता है। तो वो हिसाब से मैं कहूँगा, बट येस डेफिनेटली आपको साल के एंड में जो है अक्टूबर के बाद गेन्स होना स्टार्ट होगा। अ, फिर नंबर पाँच वाले जो है बुध से जो रूल होते हैं, पाँच तारीख, तेईस तारीख और <clears throat> पाँच, चौदह, तेईस, ये जो है ये नंबर, ये पाँच नंबर से रूल होते हैं। इनके लिए जो है मैं कहूँगा ये साल ओके ओके रहेगा। एक नंबर के बाद यदि कोई दूसरा नंबर है जिसके लिए ये साल बेटर रहेगा एज़ कंपेयर टू अदर्स, तो वो है नंबर पाँच।
ठीक ठाक रहेगा, कोई ज़्यादा दिक्कत इतनी नहीं आएगी। और अगेन एक क्वेश्चन मैं सभी को देना चाहूँगा, इस साल कुछ नया ना करें, जो चल रहा है उसी को चलने दे, कुछ बड़ा डिसीजन, मेजर डिसीजन ना ले।
यानी पांच वाले ही कि सब सारे लोग, सभी को?
सभी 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 प्रोवाइडेड आपका पर्सनल ईयर डेफिनेटली अगर पॉजिटिव आ रहा है तो आप रिस्क ले सकते हो, अदरवाइज आप कुछ नया काम करने से थोड़ा सा आप संभाल के कीजिए।
ठीक
छः नंबर पे हम आते हैं, जो इंसान किसी महीने की छः तारीख, पंद्रह तारीख या चौबीस तारीख को जन्मा है, ये है शुक्र। अब शुक्र जो है वो आपको मौज मज़ा, पार्टी, ग्लैमर ये सब की तरफ लेके जाता है। और मंगल जो है, मंगल को हम जोड़ते हैं हनुमान जी से। हनुमान जी बहुत ही सात्विक है और शुक्र जो है वो एकदम एक्सट्रोवर्ट और पार्टी वाला है। तो ये भी थोड़ा सा मैं कहूँगा एक वियर्ड या अलग कॉम्बिनेशन है, तो यहाँ पे भी आपको ध्यान देना है, खास करके हेल्थ का ध्यान देना है छः नंबर वालों को इस साल। और हेल्थ में उतार चढ़ाव हो सकते हैं, तो आपको ये चीज़ में ध्यान देनी है। सात नंबर की यदि मैं बात करूँ, केतु है, और जो लोग सात तारीख, पच्चीस तारीख या सोलह तारीख को जन्मे हैं, ठीक है, इनको भी इस साल जो है नया सीखने मिलेगा, नॉलेज मिलेगा डेफिनेटली, पर पैसा ओके ओके रहेगा, ठीक ठाक रहेगा। सो पैसे के मामले में सात नंबर वालों को भी थोड़ा सा पेशेंस रखना है। आठ नंबर की यदि मैं बात करूँ, यानी जो इंसान किसी महीने की आठ तारीख, सत्रह तारीख और छब्बीस को जन्मा है, राइट। अब यहाँ पे भी अगेन है कि शनि है तो हार्डवर्क कराएगा ही। तो आठ नंबर वालों को भी साल के अंत में अक्टूबर के बाद जो है पॉजिटिव रिजल्ट्स करने मिले, देखने मिलेंगे, provided they have worked hard in the first nine months. तो हार्डवर्क का साल है, मेहनत का साल है, पर एंड में डेफिनेटली रिजल्ट्स अच्छे होंगे। मंगल की बात करूँ, नौ नंबर साल भी मंगल का है, राइट। तो नौ तारीख, सत्ताईस तारीख और अठारह तारीख को जो जन्मे हैं उनके लिए ये साल उनका खुद का साल हम कह सकते हैं, मंगल का साल है। तो अगेन अगर आप सही प्रोफेशन में हो, अगर आप सही लाइन पे हो, तो डेफिनेटली मंगल आपका मंगल ही करेगा। तो आपके लिए ये साल अच्छा हो सकता है, प्रोवाइडेड आप मेहनत कीजिए और लगन से काम कीजिए। और कोई भी मंगल का एक चीज़ है कि यदि आप ईमानदारी से काम करोगे तो रिजल्ट मिलेगा, यदि आप ईमानदारी से भटके तो आपको नुकसान भी हो सकता है। तो ये एक लिमिटेड पॉइंट है, क्विकली लिमिटेड टाइम में हमने एक से नौ क्विकली नंबर्स कवर कर लिए। सो ओवरऑल जो है ठीक ठाक रहेगा साल, ज़्यादा कुछ उम्मीद मत कीजिए, मेहनत करते रहिए, खुश रहिए और लोगों को भी खुश रखिए।
एक मेरे प्रश्न आ रहा है मन में, नौ का आपने मंगल का साल बताया, तो आजकल हम युद्ध वाला, खैर दुनिया में कहीं ना कहीं युद्ध तो चलते ही रहते, पर जो बड़े बड़े देशों के बीच में जो संघर्ष होने के चांसेस दिख रहे, जैसे इसराइल और इराक के बीच में, और कई यूट्यूब चैनल पर ऐसे वीडियो आ रहे कि विश्व युद्ध की शुरुआत है, तो क्या ये एक ट्रिगर साल होगा इस चीज़ का?
जी। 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 डेफिनेटली करेक्ट, जी। जी। जी सर, डेफिनेटली ये क्योंकि मंगल का साल है तो एग्रेशन का साल होगा और ये चीज़ें होगी और हो ही रही है, अभी भी हो रही है। सो इराक और ईरान का जो वॉर चल रहा है और, और इसराइल और ईरान का जो वॉर चल रहा है, तो उसमें एग्रीवेट होने के चांसेस है, ज़्यादा है, डेफिनेटली है।
इजराइल और ईरान का।
और पूरे विश्व के लिए भी ये थोड़ा चिंता का विषय है, क्योंकि ग्लोबली जो है आ, कहीं भी कुछ इंस्टेबिलिटी होगी तो ग्लोबल मार्केट्स पे भी इम्पैक्ट होगा। सो ये डेफिनेटली चिंता का विषय है। हम उम्मीद करते हैं कि भगवान सबको सद्बुद्धि दे और ग्लोबल रिसेशन कहे या बिकॉज ऑफ दीज वॉर्स, मैं झूठी सलाह या झूठा दिलासा नहीं दूंगा, चांसेस है डेफिनेटली ये और एग्रीवेट हो सकता है।
मैं palmistry के हिसाब से मैंने बहुत सारे वीडियो देखे, विश्व युद्ध होगा, विश्व युद्ध होगा।
जी।
मैं दो तीन साल से लोगों के हाथ पर वो समीकरण देखने की कोशिश कर रहा हूँ, क्या विश्व युद्ध के बाद एकदम मंदी आ जाती है तो हम भारतीय लोगों के, मेरे पास तो ज़्यादातर भारतीय लोगों के हाथ आते, तो ऐसा कोई लॉन्ग टर्म पेन किसी के हाथ में मैंने देखा नहीं।
जी। करेक्ट।
ठीक है, राहु रेखा आती है या धन रेखा पर एक आध साल का कट है, इस तरह के प्रॉब्लम देखे तो मुझे ये विश्व युद्ध वाला जो सब्जेक्ट हो जो आ रहा है, ठीक है, दुनिया में युद्ध हमेशा चलते आए हैं, कभी भी पृथ्वी शांत रही नहीं है, किसी न किसी तरह सालों से, महाभारत के समय से अगर हमको नॉलेज है तो राजा महाराजाओं में भी युद्ध होते थे और हर युद्ध में डराया जाता है।
नहीं। जी जी। करेक्ट। करेक्ट। नहीं नहीं, इतना मेजर, हाँ जी, चलते रहे, करेक्ट। जी जी जी, बिल्कुल। जी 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 जी।
तो मेरा ज्ञान में तो ऐसा कोई प्रॉब्लम।
नहीं, इतना मेजर तो मुझे भी नहीं लग रहा है। और ख़ास करके मैं एक चीज़ यहाँ पे बोलूँगा कि इंडिया, भारत का जो रोल होगा इस पर्टिकुलर पॉलिटिकल सिचुएशन में बहुत ही स्ट्रांग होगा, क्योंकि India is politically connected and our prime minister also is has good relations with almost all the countries. So मैं कहूँगा कि जो विश्व शांति के लिए जो है भारत का रोल बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। ये जहाँ कहाँ भी युद्ध हो रही, विश्व युद्ध तो मैं नहीं देखता होगा, पर हाँ डेफिनेटली ये जो कंट्रीज़, दो तीन कंट्रीज़ में जो हो रहा है, India will play a major role to, in fact even Russia जो है, ठीक है, रशिया और वहाँ पे भी जो वॉर चल रहा है, तो वहाँ पे भी मैं कहूँगा कि इंडिया का जो रोल है शांत करने में वो काफ़ी रहा है और आगे भी रहेगा कि India will play a role of विश्व शांति दूत।
एक पर्सनल सवाल पूछता हूँ साहब, आप बाय प्रोफेशन सी आई भी हो और Numerology भी कर रहे हो, Vastu भी कर रहे हो, तो CA की कमाई ज़्यादा अच्छी है कि <laughs> Numerology की कमाई, Occult साइंस वाली ज़्यादा कमाई है?
जी सर। जी। जी। जी, बिल्कुल सर। तो ब- मैं आपको एक चीज़ इसमें कहूँगा कि जब मैं CA पढ़ रहा था तो उसका ऑब्वियसली हम जब पढ़ाई करते हैं तो ऑब्वियसली इंटेंशन ये होता है कि घर में अच्छा पैसा है, राइट।
हाँ।
तो जब मैं CA पढ़ रहा था मुझे ऐसा लग रहा था कि यार CA बन जाऊंगा तो मेरा सब सपने पूरे हो जाएंगे, मेरा घर हो जाएगा, गाड़ी हो जाएगी। वो हुआ नो डाउट, पर आज की तारीख में अगर मैं ऑनेस्टली आपको कहूँ, जो आज मेरी CA की कमाई है और जो मेरी Occult की कमाई है, मैं दोनों चीज़ कर रहा हूँ साथ साथ में, और CA की कमाई जो मेरी समझो यदि एक है तो Occult की कमाई मेरी कम से कम फाइव एक्स टेन, मैं फाइव एक्स थी दो साल पहले, आज मैं कहूँगा एट एक्स टेन एक्स का पोटेंशियल है। और मैं ये सिर्फ पार्ट टाइम कर रहा हूँ क्योंकि ऑब्वियसली मेरा CA प्रोफेशन भी है, तो पार्ट टाइम करके मैं फाइव एक्स सिक्स एक्स यदि कमा रहा हूँ तो आप सोचिए पोटेंशियल क्या है इस पर्टिकुलर फील्ड का।
हाँ, CA वाला प्रोफेशन भी संभालना है। <laughs> पर्सनल सवाल था।
तो मैं इनकम टैक्स मैं इनकम टैक्स भरता हूँ सर, तो मुझे किसी से डरने की जरूरत नहीं है, जो इनकम है वाइट इनकम है।
<laughs> साहब, आपकी एक किताब भी है रुद्राक्ष के बारे में और रुद्राक्ष का भी आपको नॉलेज है, तो ये जो रुद्राक्ष का जीवन में फल मिलता है और इसमें क्या डुप्लीकेट रुद्राक्ष भी आते हैं?
जी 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 जी।
क्योंकि फाइव ये जो पांच पांच मुखी, उसकी तो कोई मेरे हिसाब से कोई ज़्यादा कॉस्ट होती नहीं है।
पांच मुखी, जी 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 जी
तो क्या रुद्राक्ष डुप्लीकेट इक्कीस मुखी, चौदह मुखी ये आते हैं और रुद्राक्ष का क्या जीवन में कितना रोल है?
जी। तो सर आप अगर मुझे पूछोगे तो मेरे लिए जो है रुद्राक्ष एक इमोशन है। मैं बचपन से ही जो है शिव जी का भक्त रहा हूँ और रुद्राक्ष से नेचुरल मेरा कनेक्शन रहा ही है। तो मैं कहीं ना कहीं जाता हूँ तो रुद्राक्ष मुझे दिख जाता है या मेरे पास आ जाता है। तो रुद्राक्ष का जो नेचुरल कनेक्शन, नेचुरल बॉन्ड था। पर जब मैंने बुक लिखी तो डेफिनेटली मैंने इन डेप्थ रिसर्च किया, मैंने ग्रंथ पढ़े, मैंने शिव महापुराण पढ़ा, मैंने देवी भागवत पढ़ा, तब जाके मुझे पता चला कि रुद्राक्ष का इम्पोर्टेंस या रुद्राक्ष का वैल्यू क्या है। कुछ चीज़ें अपने कल्चर में ऐसी है कि सर जिसको हम टेकन फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं, पर जब हम उसका डीप स्टडी और डीप रिसर्च करते हैं तब पता चलता है कि ये तो मैजिक है। इसलिए आप जो बुक का नाम भी पढ़ोगे तो miracles of Rudraksha mystical insights, so miracle है।
एक मिनट मैं बुक्स भी दिखा देता हूँ लोगों को।
जी जी
मैं आप लोगों को इनकी बुक के बारे में भी जानकारी दे दूँ, मिरेकल्स ऑफ रुद्राक्ष, इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा।
जी जी। तो ये बुक के लिए जब मैं डेफिनेटली मैं रुद्राक्ष से कनेक्टेड था, पर पढ़ते पढ़ते रिसर्च करते करते मुझे पता चला कि रुद्राक्ष से हम लाइफ में जो हमारे प्रॉब्लम्स है, अभी हमारे लाइफ में तीन ही तरह के प्रॉब्लम होते हैं, एक है पैसा, करियर, दूसरा है रिलेशनशिप और तीसरा है हेल्थ।
और एक संतान के बारे में भी लोगों के, हाँ
एक वही वो वो भी हेल्थ से रिलेटेड ही हो गया कि अगर मेरा मेडिकल कंडीशन सही है तो मैं कंसेप्शन वगैरह कर सकता हूँ। तो रुद्राक्ष जो है ये तीनों प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको देता है, राइट। हेल्थ से रिलेटेड, मनी से रिलेटेड, करियर से रिलेटेड, रिलेशनशिप से रिलेटेड। सो सभी प्रॉब्लम्स का आंसर जो है वो रुद्राक्ष में है, बुक में भी है। और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये पुराणों में है, शिव पुराण में है, देवी भागवत में है। तो ये जो हमारे स्क्रिप्चर्स है उसी में लिखा हुआ है कि जो बेनिफिट्स है रुद्राक्ष के। और मैंने प्रैक्टिकल केसेस देखे हैं, फॉर एग्जांपल माइग्रेन। अब माइग्रेन का अगर आप एग्जांपल लीजिए तो मेडिकल साइंस के पास माइग्रेन को कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय करने का कोई मेडिकेशन नहीं है। वो पेन किलर्स दे देंगे आपको, स्लीपिंग पिल्स दे देंगे, उससे आपको लगेगा कि हाँ थोड़ा पेन कम हो रहा है, बट अगर आपने मेडिसिन बंद कर दिया तो वापस वो रिलैप्स होगा।
रे
मैंने लिटरली देखा है कि एक मुखी रुद्राक्ष पहनने से एक हफ्ते में उस क्लाइंट के केस में 80% माइग्रेन में रिलीफ आया, 80% within a period of 1 week.
वाह, उसकी कॉस्ट क्या होती होगी आपके हिसाब से?
एक मुखी रुद्राक्ष सर, अ, नेपाल आप देखने जाए तो एक मुखी एक चीज़, एक रुद्राक्ष ऐसा है जो आपने जो फेक की बात की, तो ये रुद्राक्ष काफ़ी फेक एक मुखी आता है क्योंकि ये रेयर रुद्राक्ष है। इसमें राउंड रुद्राक्ष है, उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है। और प्रैक्टिकली मैं आपको बता दूं, गोल एक मुखी rudraksha is a myth, is a myth.
अवेलेबल ही नहीं, मिथ।
मैं ऑनेस्टली आपको बोलूँगा कि अगर आपको कोई बोले ये एक मुखी रुद्राक्ष है, आप लेना भी मत, राउंड वाला।
मैंने काजू शेप में देखे।
काजू शेप बेटर है, मैं जो गले में पहनता हूँ, मैं खुद भी पहनता हूँ, वो काजू शेप में ही एक मुखी रुद्राक्ष है। तो काजू शेप वाला जो है वो आप ऑथेंटिक मान सकते हो और मिलता है। और ये ईजीली नहीं कहूँगा, पर it is available in the market. इसकी जो नेपाल रुद्राक्ष की प्राइस है वो, अ, अगेन क्वालिटी और ब्रीड पे डिपेंड करता है, साढ़े चार हज़ार, पाँच हज़ार, छः हज़ार से आता है। और, अ, this is the range. Indonesian और भी सस्ते होते हैं। सो ये भी चीज़ लोगों को नहीं पता होती कि इंडोनेशियन भी रुद्राक्ष आते हैं। हमें कहा गया है बचपन से कि नेपाल नेपाल नेपाल, रुद्राक्ष नेपाल में ही मिलते हैं। मैं आपको कह दूं रुद्राक्ष नेपाल में भी बनते हैं, इंडिया में भी उगते हैं और इंडोनेशिया में भी उगते हैं, श्रीलंका में भी उगते हैं, राइट। और रुद्राक्ष रुद्राक्ष है, रुद्राक्ष कोई भी कहाँ का भी रुद्राक्ष है आपको रिजल्ट देगा ये, बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, लोग डराते कि नेपाल के में ज़्यादा रिजल्ट मिलता है।
वो डर का बिजनेस हम नहीं करते। और मेरे पास 2 दिन पहले एक डॉक्टर आए थे, उन्होंने कहा कि सर, अ, इंडोनेशियन काम करेगा क्या? मैंने बोला सर आप डॉक्टर हो, आपको आप ही की भाषा में समझाता हूँ। आपने मुझे मेडिसिन दी लिख के, वो रैनबैक्सी की है। मैं मेडिकल में गया, मेडिकल वाला बोलता है कि रैनबैक्सी नहीं है, मैं आपको एबॉट की दे दूँ या सन फार्मा की दे दूँ। तो हम, हम क्या पूछते हैं, कंपोजिशन सेम है? हाँ कंपोजिशन तो सेम है। तो आपको क्या लगता है कि रैनबैक्सी की दवा असर करेगी? आजकल तो सर रैनबैक्सी छोड़ो, हम तो जेनरिक की बात कर रहे हैं, तो क्या जेनरिक मेडिसिन इफेक्ट नहीं करेगी?
यस,
आप ही बताइए डॉक्टर हो। तो उन्होंने बोला सर सही बात है। तो रुद्राक्ष रुद्राक्ष है। अभी वो सेल के हिसाब से डेफिनेटली लोग नेपाल को प्रमोट करते हैं, पर मेरे काफ़ी क्लाइंट्स को सरप्राइज़ हुआ जब मैंने कहा कि इंडोनेशियन भी रुद्राक्ष आते हैं, दे सेड कि हमको पता ही नहीं था। सो इस तरह है कि सर रुद्राक्ष की बेनिफिट्स रिलेशनशिप के लिए गौरी शंकर रुद्राक्ष है। पैसों के लिए मैं कहता हूँ कि सात मुखी रुद्राक्ष लक्ष्मी जी का है और दस मुखी रुद्राक्ष विष्णु जी है। तो सात और दस जब हम साथ में पहनते हैं तो सात मुखी से जो है घर में लक्ष्मी आती है और दस मुखी विष्णु जी है जिससे घर में बरकत रहती है। खास करके अगर किसी पे कर्जा है या किसी का कोर्ट केसेस भी चल रहा है तो भी दस मुखी जो है वो आपको इफेक्टिवली रिजल्ट देगा। सो ऐसे करके एक मुखी से इक्कीस मुखी रुद्राक्ष है।
राइट। और हर एक रुद्राक्ष की अपनी अपनी विशेषता है, हर एक मुखी रुद्राक्ष का अपना अपना इष्ट देव है और हर एक मुखी रुद्राक्ष का अपना अपना रूलिंग प्लैनेट, रूलिंग ग्रह और रूलिंग चक्र भी है। तो इस हिसाब से आप देखेंगे कि सभी चीज़ों को इम्पैक्ट करता है, पॉजिटिवली इम्पैक्ट करता है, health, wealth, career and relationship, everything. So सभी सेक्टर्स को कवर करता है। एंड बेस्ट पार्ट इज इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आपने सर जेम स्टोन्स में देखा होगा कि सब इंसान पुखराज नहीं पहन सकते, सभी इंसान डायमंड नहीं पहन सकते, राइट? क्योंकि ऑब्वियसली सब केस टू केस आप उनको रिकमेंड करोगे, या तो ऐसे ही गूगल देख के कोई पुखराज नहीं पहन सकता, गूगल देख के कोई डायमंड नहीं पहन सकता। सो हर एक का जो है वो गाइडेंस अपना अपना होता है। रुद्राक्ष एक ऐसी चीज़ है जो कोई भी इंसान हर एक प्रॉब्लम के हिसाब से अपना रुद्राक्ष चुन सकता है। मेरे पास कोई आता है, सर ये मेरा डेट ऑफ बर्थ है, कौन सा रुद्राक्ष पहनूं? मेरा फंडा अलग है, आपको क्या चाहिए लाइफ में? पैसा चाहिए, ये रुद्राक्ष।
अच्छा,
हेल्थ में इशू है, ठीक है, हेल्थ में कहाँ पे इशू है? लेग्स में इशू है, नी में इशू है, या आर्थराइटिस है, या लंग्स में इशू है। अकॉर्डिंगली आपको मैं सजेस्ट करूंगा, आपका डेट ऑफ बर्थ साइड पे रखो, आपको क्या चाहिए, इच्छा पूर्ति।
प्रॉब्लम क्या है?
मेरे लिए रुद्राक्ष है आपकी इच्छा पूर्ति, प्रॉब्लम बेस्ड सॉल्यूशन हम देते हैं।
अच्छा,
तो इस तरह से रुद्राक्ष जो है वो इफेक्टिव है। और हाँ, जो आपने क्वेश्चन किया नकली रुद्राक्ष, डेफिनेटली सर दुख के साथ मैं इस क्वेश्चन को एड्रेस करूंगा कि नकली रुद्राक्ष आते हैं और रुद्राक्ष को जो है वो लोग शक की नज़र से भी देखते हैं कि असली है, खास करके जो हायर एंड वाले महंगे वाले होते हैं, क्योंकि वो कॉस्टली भी होते हैं।
हायर है,
जब मैं इतना पैसा दे रहा हूँ तो एक कहीं ना कहीं बैक ऑफ द माइंड इक्कीस मुखी, जी इक्कीस मुखी जो आप, आप, आप हम बात कर रहे थे, जो आपके पास आपने मुझे दिखाया, डेफिनेटली वो ओरिजिनल है, पर जी तो वो ओरिजिनल है, पर एक डर रहता है कि क्योंकि आजकल लोग करते हैं लाइंस ड्रॉ कर लेते हैं, तो इसलिए जो है रुद्राक्ष जो है हमें नोन सोर्सेज से ही लेना चाहिए और ट्रस्टेड सोर्सेज से ही लेना चाहिए।
जैसे इक्कीस मुखी का हम जिक्र कर रहे थे, मेरे पास भी है।
सर्टिफिकेट की भी मैं बात कहूँ कि लोग सर्टिफिकेट पे रिलाई करते हैं, मैं जेन्युइनली ऑन एयर आपको आज कहता हूँ कि सर्टिफिकेट भी बन जाते हैं। आप ट्रस्ट फैक्टर के बेसिस पे आप रुद्राक्ष लीजिए और सच्ची भावना से, सच्ची श्रद्धा से, सही सोर्स से लीजिए, आपको रुद्राक्ष इफेक्टिव रहेगा और रिजल्ट भी देगा।
तो रुद्राक्ष में कोई भी व्यक्ति पहन सकता है, पहनने के बाद दारू पी सकता है, मांसाहार खा सकता है, ऐसा कुछ है?
जी, सो ये ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और आज के युग में जी बिल्कुल, तो ये दोनों क्वेश्चन जो है वो एफ ए क्यूज़ में आते हैं कि क्या मैं रुद्राक्ष पहन के नॉनवेज नहीं खा सकता, दारू नहीं पी सकता।
और फीमेल लोगों का भी प्रश्न होता है कि हम पहन सकते हैं कि नहीं।
तो अगेन इसका मैं रेफरेंस दूंगा, मेरा आंसर नहीं है, ये जो ग्रंथों में लिखा है उसी का मैं आंसर, इसका दो भागों में आंसर है या दो अलग-अलग आंसर है। यदि मैं शिव महापुराण पढ़ता हूँ तो शिव महापुराण में लिखा है कि यदि मैं रुद्राक्ष धारण करता हूँ तो मेरे लिए ऑनियन गार्लिक भी वर्जित है। तो दारू और नॉन वेज तो दूर की बात।
दूर की बात।
तो ये शिव पुराण की बात हो गई। दूसरी बात यदि मैं कहूँ तो देवी भागवत, देवी भागवत में लिखा है कि यदि कोई नॉनवेज भी खाता है या यदि कोई मांसाहार या मदिरा पान भी करता है, उसको भी रुद्राक्ष पहनने से कोई हानि नहीं होती। तो ये जो है देवी भागवत में लिखा है। और यदि आप लाइव डेमो भी देखना चाहे लाइफ में तो आप देख सकते हैं, हमने जो पुरानी जो माइथोलॉजिकल, माइथोलॉजिकल में नहीं, मैं इंडियन हिस्ट्री कहूँगा, बट हमको बचपन में माइथोलॉजिकल, जी वो वर्ड ही मुझे पसंद नहीं है, पर हमको बचपन से माइथोलॉजी माइथोलॉजी, मैं तो उसको इंडियन हिस्ट्री इंडियन कल्चर कहता हूँ।
मुझे तो माइथोलॉजी बोलना ही पसंद नहीं है। यस,
तो बेसिकली वो जो आपने देखा होगा, जो शिव पुराण आती थी पहले, फिर देवों के देव महादेव काफ़ी चली, वहाँ पे आप देखो ये रुद्राक्ष कौन पहनता था? इंद्रदेव ने कभी रुद्राक्ष पहना है? नहीं पहना है। किसी देव ने रुद्राक्ष पहना है? नहीं पहना है। रुद्राक्ष कौन पहनता था? दानव साइड से ही लोग ज़्यादा रुद्राक्ष पहनते थे और साधु संत रुद्राक्ष पहनते थे उस टाइम पे। सो सो जो सारे दानव थे वो तो मदिरा पान करते थे, वो तो नॉनवेज ही खाते थे। और सबसे ज़्यादा यदि शिव जी ने किसी पे कृपा की है तो देवों पे कम की है और दानवों पे, और उनको जो आशीर्वाद दिए हैं और जो, जो उनको वरदान दिए हैं, क्योंकि उनकी भक्ति भी सही होती थी, सच्ची होती थी। मैं किसी को डिफेंड नहीं कर रहा, बट वो जब भक्ति करते थे तब सच्चे मन से करते थे। तो मैं कहूँगा वो एक लाइव एग्जाम्पल है कि महादेव ने उन पे कृपा की, वो नॉनवेज खाते थे। मैं यहाँ पे अगेन डिस्क्लेमर कि मैं नॉनवेज मैं ना खुद खाता हूँ, ना मैंने कभी मदिरा को हाथ लगाया है, मैं प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, पर मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि just because you are consuming, क्योंकि एक पर्सनल चॉइस है, ठीक है, मैं नहीं खाता इसलिए मैं नहीं कह सकता कि मैं किसी को रोक नहीं सकता, आपकी पर्सनल चॉइस है, आपका पर्सनल कंफर्ट है।
सही। मैं भी किसी को रोकता नहीं, आपकी पर्सनल चॉइस है।
तो यदि मेरा यही पॉइंट है कि अगर आप खाते पीते हो तो आप रुद्राक्ष के बेनिफिट से वंचित नहीं रहोगे, आप फिर भी रुद्राक्ष पहन सकते हो। एक प्रैक्टिकल एडवाइस मैं लोगों को देता हूँ कि फॉर एग्जांपल अगर आप आज नॉनवेज खाने वाले हो तो आज रुद्राक्ष निकाल के रख दो, क्योंकि वो प्योर है, सात्विक है, और दूसरे दिन सुबह नहा के पहन लो वापस, मैटर एंड्स, आपका नॉनवेज का भी काम हो गया और आपको रुद्राक्ष का भी बेनिफिट मिल गया। दूसरा जो आपने प्रश्न किया लेडीज़, राइट, फीमेल, ऐसा भी कहते हैं कि फीमेल जो है रुद्राक्ष बहुत पावरफुल होता है, फीमेल रुद्राक्ष को धारण नहीं कर पाएंगे, वो उसका पावर झेल नहीं पाएंगे। तो मैं कहता हूँ कि सर जो पावर है वो फीमेल में ज़्यादा है, मेल में कम है। ईश्वर ने बच्चा पैदा करने की शक्ति मेल को नहीं दी है, फीमेल को दी है।
फीमेल।
उस समय जो दर्द होता है, मेरे ख्याल में 206 बोन्स जो है वो पूरे बोन्स, ऐसा मैंने सुना है, पढ़ा है। तो जो शक्ति फीमेल में है वो तो मेल में भी नहीं है। तो मेरे हिसाब से और अगेन ग्रंथों के माध्यम से क्लियरली लिखा है, irrespective of sex, caste, creed, आप रुद्राक्ष पहन सकते हो। खास करके मैं तो एक स्टेप आगे जाऊंगा और फीमेल्स को मैं कहूंगा कि जब आपके मेंस्ट्रुअल साइकिल्स आते हैं, जब आपके पीरियड्स आते हैं, तब लोग पूछते हैं कि सर उस दिन मैं निकाल के रख दूं। मैं कहता हूं उस दिन तो आपको खास ज़रूरत है, क्योंकि साइंटिफिकली मेडिकली जो है उस दिन आपका मूड स्विंग्स, हार्मोनल इम्बैलेंस ज़्यादा होगा, तो उस टाइम आपको रुद्राक्ष की ज़्यादा ज़रूरत होगी, क्योंकि रुद्राक्ष सिर्फ एक तत्व नहीं है, वो एक साइंटिफिक चीज़ है। रुद्राक्ष के पीछे साइंस भी है, क्योंकि उसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है, उसमें कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, ये सभी चीज़ है। तो ये जो है ये आपके माइंड, बॉडी और सोल तीनों को बैलेंस करता है। तो उन दिनों में खास करके मेंस्ट्रुअल साइकिल्स और पीरियड्स में भी मैं कहता हूँ कि महादेव तो भोले हैं, उनको कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, ये भगवान ऐसे है जिनको कोई रूल अप्लाई नहीं होता है। So everything is free, everything is freedom. आप पहनिए, तब आपको जो है ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी, उन दिनों में भी आप पहनिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
रुद्राक्ष पहनने से नेगेटिव एनर्जी का इफेक्ट न के बराबर होता है, ऐसा है रियलिटी?
डेफिनेटली सर। सो खास करके जो हम कहते हैं कि अ, इंडिया में खास करके रूरल एरियाज़ में भी लोग बोलते हैं कि नेगेटिव एनर्जीज, किसी ने कुछ कर दिया है, काला जादू टोटका, ये सारी चीज़ें जो है विलेज एरियाज़ में, रूरल एरियाज़ में बहुत हमने सुनने सुनने को भी मिलती है। तो रुद्राक्ष आप केवल एक पांच मुखी रुद्राक्ष भी पहन लो जो सबसे सस्ता आता है, वो भी जो है वो मैं महंगे वाले रुद्राक्ष की तो बात ही नहीं करूंगा, सिर्फ सिंपल पांच मुखी रुद्राक्ष आपको इजीली मिल जाएगा।
हाँ, बहुत उसकी तो कॉस्ट ही नहीं।
तो वो रुद्राक्ष भी पहनने से वो आपको एक सुरक्षा कवच देगा। और कुछ रुद्राक्ष तो ऐसे हैं स्पेसिफिकली नौ मुखी है, ग्यारह मुखी है, ये दो रुद्राक्ष ऐसे हैं जो खास करके काला जादू टोटका, आपको नींद नहीं आती, आपको फोबिया है, रात को बहुत लोगों को भूत के सपने भी आते हैं, ठीक है, तो ये सारी चीज़ों के लिए भी जो है ये रुद्राक्ष धारण करने से मैंने प्रैक्टिकली देखा है कि नेगेटिव एनर्जीज का एक, एक पूरा ऑरा आपका जो है वो क्लीन हो जाता है, क्लेंस हो जाता है और एक पूरा शील्ड बन जाता है कि ये सारे सपने आने लोगों के बंद हो गए हैं और जो भी टोटका वोटका जो भी डर था वो सारे डर जो है वो लोगों के दूर एक्चुअली हुए हैं, मैंने देखा है।
तो रुद्राक्ष के बारे में लोगों को रियल में बहुत कम जानकारी है, तो इसके लिए आपने किताब भी लिखी है, तो मैं सोचा चलो आपको ये प्रश्न पूछ लूँ।
जी। जी, जी, बिल्कुल।
तो आशा रखता हूँ भाइयों आपको ये पॉडकास्ट पसंद आया होगा। अगर आपके मन में और कोई सवाल बचते हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। नेक्स्ट टाइम कभी भी मौका मिलेगा इनसे उन सवालों के जवाब लेने की कोशिश करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका।